Hello friend, welcome back to my channel. Friend, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को simple blouse की स्टिचिंग शेयर करूंगी। इसकी cutting की वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो वीडियो को स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा। तो इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये मेरा बैक पार्ट है, स्लीव्स है और ये फ्रंट पार्ट है। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी लंबाई देखेंगे। तो यहाँ से हम इंची टेप रखेंगे, उसके इस यहाँ इसकी लंबाई है पंद्रह इंच, टोटल लंबाई है सोलह इंच। एक इंच यहाँ पर हम फोल्ड करेंगे, जो नीचे हमारी तुरपाई मार्जिन है। तो यहाँ से कट लगाएंगे, उसके बाद डॉट पे भी कट करेंगे इस तरह से। उसके बाद इसको हम पीछे की तरफ भी निशान लगाएंगे। उसके बाद इसको हम इस तरह से खोल लेंगे। खोलने के बाद इसमें हम डॉट डालेंगे। तो एक इंच पे निशान लगाएंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ से हम डॉट लगाएंगे इस तरह से तिरछे में। तो यहाँ पर दोनों डॉट हम लगा लिए हैं। उसके बाद हम इसको इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे एक कच्ची सिलाई लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे तुरपाई करना है। तो इसको हम पहले सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से एक बराबर आया है। उसके बाद अब हम फ्रंट पार्ट को तैयार करेंगे। फ्रंट पार्ट में डॉट लगाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पे इसको अलग कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इसमें हम निशान लगाएंगे इस तरह से। जो हाफ इंच का हम मार्जिन लिए थे डॉट मार्जिन, उसको हम इस तरह से निशान लगाएंगे। यहाँ पे इतना लेके हमको सिलाई लगाना है इस तरह से। तो इस तरह से निशान लगा के उसके बाद हम इसमें डॉट लगाएंगे। तो फ्रेंड, मेरी वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम डॉट लगा लिए हैं। इसी तरह से हम दूसरे पार्ट में डॉट लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से डॉट लग गया है, कितने फिनिशिंग के साथ। उसके बाद तो यहाँ पे दोनों पार्ट में डॉट लगा लिए हैं। उसके बाद अब हम बनाएंगे हुक आई की पट्टी। तो उसके लिए यहाँ पे पट्टी हम काट लिए हैं। तो यहाँ पे इसकी लंबाई ग्यारह इंच है। तो यहाँ पे इसकी चौड़ाई तीन इंच लिए हैं। तो अब इसको हम अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम हुक वाली पट्टी लगाएंगे। तो यहाँ पे पट्टी को इस तरह से रख के उसके बाद यहाँ पे एक बूट की सिलाई पूरे पट्टी में लगाएंगे इस तरह से फिनिशिंग के साथ। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं इस तरह से। उसके बाद इसको हम पलट के हाथ से फिनिशिंग करेंगे इस तरह से, इसको सेट करेंगे इस तरह से। कपड़े को एक बार मोड़ के सिलाई लगाएंगे इस तरह से।
तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद इसको हम पलट लेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट के निकाल देंगे इस तरह से। उसके बाद इस तरह से पलट लेंगे, क्योंकि ये तुरपाई वाला है, इसमें हम कच्ची सिलाई लगाएँगे इस तरह से। बाद में हम तुरपन करके इसको खोल देंगे। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट के निकाल लेंगे दोनों तरफ़ से। उसके बाद अब हम ये हमारी हुक वाली पट्टी कंप्लीट हो गई है, अब हम आई की पट्टी कंप्लीट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे पट्टी हम cutting किए हैं, तो उसके लिए यहाँ पे भी तीन इंच लिए हैं। यहाँ से एक बूट की सिलाई लगाएँगे पूरे पट्टी में। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद इस तरह से हाथ से फिनिशिंग करके उसके बाद इसको इस तरह से पलट के ऊपर के तरफ़ इस तरह से ऊपर से सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पे एक सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद यहाँ पे हम दूसरा सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पे हम डबल सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम इस तरह पहले बराबर करेंगे, उसके बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़ा काट के निकाल देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा हम cutting कर लिए हैं, उसके बाद अब हम यहाँ पे बैक पार्ट लेंगे। बैक पार्ट में हम इस तरह से मोड़ के उसके बाद यहाँ पे हम फिटिंग का निशान लगाएँगे। तो यहाँ से हम देखिए पौने ग्यारह इंच पे निशान लगाएँगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ से कमर पे निशान लगाएँगे तो नौ इंच पे लगाएँगे। उसके बाद इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से कट का निशान कट लगाएँगे। उसके बाद इस तरह से पीछे भी लगा लेंगे। तो बैक में हम फिटिंग का निशान लगा लिए हैं इस तरह से। उसके बाद हम फ्रंट में भी फिटिंग का निशान लगाएँगे। तीन इंची टेप को यहाँ पे रखेंगे इस तरह से और उसके बाद यहाँ से हम इस तरह से पौने ग्यारह इंच पे निशान लगाएँगे। जिस तरह से हम बैक पार्ट में लगाए थे सेम उसी तरह से इसको भी इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद दूसरे पार्ट में भी इस तरह से निशान लगाएँगे इस तरह से। तो यहाँ पे जहाँ हम फिटिंग का निशान लगाए हैं वहाँ पे इस तरह से कट कर देंगे दोनों तरफ। इस तरह से दोनों तरफ का निशान कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम कंधा जॉइंट करेंगे इसका। तो यहाँ पे बैक पार्ट लेंगे, उसके बाद फ्रंट पार्ट को इस तरह से रखेंगे। ऊपर से हम हाफ इंच जो सिलाई मार्जिन लिए थे कंधे की, इस तरह से रख के हम सिलाई लगाएँगे दोनों कंधे में। तो यहाँ पे सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद यहाँ हम इसमें हम डबल सिलाई लगाएँगे इस तरह से। तो यहाँ पे हम कंधे पे सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद अब इसमें हम स्लीव जॉइंट करेंगे।
तो यहाँ पे ये स्लीव है और उसके बाद इसको हम इस तरह से यहाँ पर फोल्ड करके सिलाई लगाएँगे इसमें, इस तरह से एक बराबर करके। तो यहाँ पे दोनों स्लीव हम इस तरह से फोल्ड करके इसमें हम कच्ची सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे जो क्रॉस का निशान लगा है, ये फ्रंट पार्ट है। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से हम इसको खोल लेंगे ब्लाउज को। उसके बाद यहाँ से अब हम स्लीव जॉइंट करेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है यहाँ इसको हम काट के निकाल देंगे। तो यहाँ पे ये स्लीव्स है और ये जो क्रॉस वाला है वो फ्रंट पार्ट की तरफ़ करेंगे, गहराई एरिया। उसके बाद इस तरह से यहाँ कंधे पे रखकर इसे सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हम एक तरफ़ सिलाई लगा लिए हैं। उसके बाद इसको हम पलट के इसमें हम डबल सिलाई लगाएँगे इस तरह से। तो यहाँ पे एक बार सिलाई लगा लिए हैं, उसके बाद डबल सिलाई लगाएँगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए डबल सिलाई लगा ली है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कितना फिनिशिंग के साथ स्लीव जॉइंट हो गया है। इसी तरह से हम दूसरा स्लीव जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे दोनों स्लीव जॉइंट कर लिए हैं। उसके बाद हम यहाँ से अब उसके बाद इस तरह से स्लीव्स को बराबर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे निशान लगाएँगे। तो यहाँ पे छः इंच दो पॉइंट पे निशान लगाएँगे। उसके बाद इस तरह से सीधा कर लेंगे जहाँ से हम फिटिंग का निशान लगाए थे। उसके बाद यहाँ से हम सिलाई लगाएँगे फिटिंग का। उसके बाद यहाँ पर नीचे जो है उसको हम इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम काट के निकाल लेंगे इस तरह से। इसी इस तरह से दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे दूसरे साइड सिलाई लगा लिए हैं और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हम काट के निकाल लिए हैं। उसके बाद इसको हम पलट के देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से ये सिलाई फिनिशिंग के साथ कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ पर नीचे मोड़ के हम सिलाई लगा देंगे पूरे में। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लिए हैं। तो यहाँ पे देखिए ये कितने फिनिशिंग के साथ तैयार हुआ है। तो यहाँ पे गले में हम पाइपिंग भी बना लिए हैं। पाइपिंग बनाते समय मैं आप लोग को नहीं दिखा पाई क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा था। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग के साथ मेरा blouse four tucks blouse complete हो गया है। तो फ्रेंड आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.